कैसे हो दोस्तों? आशा करती हूँ जो जहाँ पर भी हो अपने अपनी परिस्थिति में अपने अपने कर्तव्यों को संपादन करने के लिए सच्चाई और प्यार के साथ जी तोड़ कोशिश किए जा रहे हो। तो आज एक नई कविता लेके आ गई हूँ। आज की कविता बांग्ला में उसका नाम है पाड़ी। पाड़ी मतलब कहीं पर जाना, मतलब यात्रा शुरू करना। तो चलिए शुरू करते हैं कविता को। हम इसको आज बोलते हैं यात्रा। लेखक श्री Tinkori Patra. तुमको प्यार करने के लिए ये दिल अभी भी इतना परिणत नहीं हुआ है, अभी भी असंपूर्ण अस्फुट है। चलने के राह में तुम्हारा जो ज़रूरत है वो जो कितना भीषण है, वो भीषण तो हम समझ पाते हैं, लेकिन तब भी आगे नहीं आ पाते हैं थोड़ा सा भी। तुम्हारा दायित्व, तुम्हारा निरापत्ता, स्वाधीनता, तुम्हारी सुरक्षा, सब कुछ सोच कर, सब कुछ जो तो ताने बाने के तरह जिस जीवन के साथ वो पिरोया हुआ है, सब कुछ समझ कर, तब भी तुम्हारी सुरक्षा के लिए ये दो हाथ अभी भी सुदृढ़ नहीं है। प्रयोजन के समय अभी भी वो जड़ बहुत ही दुर्बल है, जहाँ विफल है ये पूरी समाज अबला को निरापत्ता देने में। चारों तरफ सिर्फ लोभ लालसा से भरी निगाहें, वो दूर करने के लिए निश्चित एक प्रतिषेधक सामने नहीं आया है, अभी भी हाथों में नहीं लगा है। इसीलिए तो बहुत ही असहाय लगता है, बहुत ही दुर्बल लगता है खुद को, बहुत ही हीन लगता है खुद को। ये समाज तो अभी भी निर्विकार, बहुत ही निर्वाक मूक होके बैठा हुआ है। तुम्हारा सम्मान, मर्यादा, स्वाधीनता को रक्षा की जरूरत अभी भी पड़ती है। ऐसा कोई यंत्र, ऐसा कोई अगर मैं ढूंढ पाता तो। इसीलिए ये यात्रा, ये महायात्रा एक प्रांत से दूसरे अनदेखा अनसुना और एक प्रांत में, आसमुंदर हिमालय से मरुप्रांतर हर कोने में, गांव शहर घूम झोप हर मकान को छोड़कर सीधे चलते हुए, हर एक वो नुक्कड़ पीछे डालते हुए मैं सिर्फ ढूंढ रहा हूँ, सिर्फ ढूंढ रहा हूँ। कभी अगर कोई प्रांत में, कभी कोई अगर कोना अगर बोल दे के वो मंत्र क्या है, क्या ऐसा कोई एक यंत्र अगर सामने ला के रख दे तो रख दिया ना तो तभी सामने मैं आगे आऊँगा और बोलूँगा, ये है वो हाथ जो तुम चाहती हो, ये है वो प्रशस्त सीना जहाँ पर तुम्हें मिल सकता है स्वाधीन निरापद आश्रय। तो दोस्तों, आज की कविता तो यहाँ पर ही ख़त्म होती है, लेकिन एक बात मैं ज़रूर बोलूँगी, हर वो पिता, भ्राता, हर वो स्वामी, हर वो बांधव, हर वो सखा, वो अपने आप को इतना मजबूर ना महसूस करे, इतना खुद को हीन ना महसूस करे। मैं आशा करूँगी कि हर वो माता, हर वो बहन, हर वो कन्या, हर वो पत्नी अपने आप में, हर वो आत्मा अपने आप में इतना सक्षम हो जाए कि वो खुद अपने दोनों इन हाथों को इतना सबल कर ले, इतना सीना सबल कर ले, इतना सीना चौड़ा कर ले साहस के साथ कि वो एक निरापद, एक सुंदर, एक सुखमय संसार बसा ले। तो आज के लिए यहाँ तक ही, हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभमस्तु।